कलवरी पर सुनती हूँ मैं प्रभु यीशु की आवाज, यह तेरी माँ, यह तेरी माँ, तब से मरियम मेरी माँ, यीशु की माँ मेरी माँ। कलवरी पर सुनती हूँ मैं प्रभु यीशु की आवाज, यह तेरी माँ, यह तेरी माँ, तब से मरियम मेरी माँ, यीशु की माँ मेरी माँ। भर दे तुमा मेरे दिल का प्याला अपने वरदानों से, भर दे तुमा मेरे दिल का प्याला अपने वरदानों से, रखना तू मेरा ख्याल, जीवन मेरा तू संभाल, रखना तू मेरा ख्याल, जीवन मेरा तू संभाल। कलवरी पर सुनती हूँ मैं प्रभु यीशु की आवाज, ये है तेरी माँ, ये है तेरी माँ, तब से मरियम मेरी माँ, यीशु की माँ मेरी माँ।
आप सबों को जय यीशु। आज हम लोग माता मरियम के सात दुखों पर मनन चिंतन करने जा रहे हैं। कलीसिया 15 सितंबर को माँ मरियम के उन सात दुखों पर मनन चिंतन करते हैं।
कलीसिया में 1232 में एडी 1232 में एक सर्वाइट ऑर्डर शुरू हुआ, एक समाज। उस समाज के लोग माँ मरियम के इन सात दुखों पर मनन चिंतन करते हुए और उसके अनुसार अपने जीवन में माँ मरियम के भक्ति में आगे बढ़ने का आ, कोशिश करते हैं। ये सर्वाइट ऑर्डर जब 1232 में शुरू किया गया, इसके बाद माता मरियम के इस सात दुखों पर ज़्यादा से ज़्यादा मनन चिंतन और भक्ति करना शुरू किया। 1668 में, 1668 में इन सात दुखों का पर्व मनाना शुरू किया। यह सितंबर महीने का तीसरा इतवार को मनाया जाता था। सितंबर महीने का तीसरे इतवार को यह पर्व मनाता था, सेवन Sorrows of Mary. लेकिन संत पापा पायस सातवें ने, पीयूष सेवन, इस भक्ति को विश्व भर के सभी कलीसियाओं में विश्वासियों के लिए निर्धारित किया और रोमन कैलेंडर में इसको इंक्लूड किया और भक्ति को बढ़ाने का प्रयत्न भी किया। केवल सर्वाइट ऑर्डर उनके तक नहीं, बल्कि पूरे कलीसिया में इस भक्ति को बढ़ाने का। 1913 में, 1913, संत पापा पीयूष टेंथ ने, पायस टेंथ, 15 सितंबर का तारीख निर्धारित किया। 14 सितंबर कल हम लोगों ने पवित्र क्रूस का पर्व मनाया। इसका अगला दिन 15 सितंबर को मां मरियम के जीवन में उस क्रूस का महत्व, दुखों का महत्व मनन चिंतन करने का दिन निर्धारित किया। तो तब से 15 सितंबर मां मरियम के इन सात दुखों का पर्व, उस पर मनन चिंतन करना शुरू किया है। हम लोग कई जगहों पर मां मरियम के रोते हुए फोटो, दुखित मां, कई प्रकार का दुख से भरा हुआ चेहरा दिखाने वाली मां को दिखाते हैं, देखते हैं। कई बार दुख भी हो जाता है मां का उस दुख को देख कर। लेकिन मुझे एक प्रेरणा मिला, क्या मां हमेशा दुखी है?
ईश्वर का बेटी, ईश्वर का माँ, ईश्वर का पत्नी, पवित्र तृत्व के साथ इस प्रकार जुड़ने वाली माँ, स्वर्ग में अपने शरीर के साथ उठा लेके जाने वाली वो माँ, स्वर्गीय महिमा में रहने वाली माँ क्या सदा दुखी है? हमें इसके ऊपर थोड़ा मनन चिंतन करना। इसके स्टडी में मुझे मिला माँ मरियम के इस सात दुख के साथ पवित्र आत्मा के साथ वरदान भी जुड़ा हुआ है करके, क्योंकि माँ मरियम पवित्र आत्मा का स्पाउस, पत्नी कह सकते हैं, तो पवित्र आत्मा से भरी हुई महिला है। उसमें पवित्र आत्मा का और सात वरदान, नौ कृपादान, बारह फल भरा हुआ है। तो माँ मरियम इस सात दुख अपने जीवन में कैसा अनुभव किया, इसको क्रिस्तीय जीवन जीने वाले हम लोगों को अपने जीवन में कैसे अपना सकता है। जैसे ही माँ मरियम ईसा मसीह के साथ जुड़ करके इन दुखों को सहती गई, तो हमें ईसा मसीह के साथ जुड़ने के लिए इस प्रकार का दुख कैसे अपनाना है, आदि आदि बातों पर हम एक छोटी सी क्लास के द्वारा इस पर मनन चिंतन करेंगे। जैसे कि हमें मालूम है, संत लूकस के सुसमाचार उसके अध्याय दो वाक्य चौंतीस और पैंतीस के अंदर हम लोग पढ़ते हैं, माँ मरियम जब बालक यीशु को जन्म से चालीस दिनों के बाद मंदिर में पहलौठा बेटे को अर्पित करना यहूदियों का नियम था, उस नियम के अनुसार बेटे को मंदिर में अर्पित करने के लिए लेके गए। वहां पर ये यरूशलेम में रहने वाला एक धर्मी मनुष्य जिनका नाम है सिमेओन, वो पवित्र आत्मा से भरा हुआ, पवित्र आत्मा में रहने वाला एक व्यक्ति था। बहुत बूढ़ा हो, हो गया था, लेकिन पवित्र आत्मा ने इस सिमेओन से कहा था, प्रभु के मसीह को देखे बिना तुम नहीं मरेगा। इसलिए बहुत बूढ़ा हो गया था। और जब बालक यीशु को लेकर के माता पिता मंदिर आए, पवित्र आत्मा की प्रेरणा उन पर आए और यरूशलेम में वो पवित्र मंदिर में पहुंचते हैं पवित्र आत्मा के प्रेरणा के अनुसार। वहां पर आकर के माता पिता के साथ बालक यीशु को चालीस दिन का ही उम्र है उस समय पर, उनको देखते हैं, अपने गोद में सिमोन ने बालक को उठाते हैं।
Luke chapter two verse twenty eight, लूकस के सुसमाचार अध्याय दो वाक्य अट्ठाईस में हम लोग ये पढ़ते हैं। वो अपने हाथ में उठाते हैं। इसके बाद वो एक प्रार्थना करते हैं, प्रभु अब तूने वचन के अनुसार, तू अपने वचन के अनुसार अपने दास को शांति के साथ विदा कर, क्योंकि मेरी आँखों ने उस मुक्ति को देखा है। मुक्तिदाता का मैंने दर्शन किया, अभी मुझे मरने दो, अभी मेरा मृत्यु आने दो। इसके बाद माँ मरियम की ओर मुड़ करके उन्हें आशीर्वाद दे करके आ, सिमोन कहती हैं, कहते हैं वाक्य चौंतीस, थर्टी फोर, देखिए इस बालक के कारण इज़राइल में बहुतों का पतन और उत्थान होगा। यही एक चिन्ह है जिसका विरोध किया जाएगा। इस प्रकार बहुत से हृदयों के विचार प्रकट होंगे और एक तलवार आपके हृदय को आर पार बेधेगी। सिमोन ने कहा, एक बालक एक चिन्ह है, कई लोगों का आ, उड़ने का और कई लोगों का गिरने का, पतन का कारण ये बन सकता है। और माँ मरियम से कहते हैं, एक तलवार तुम्हारे हृदय को आर पार बेधेगी। कई लोग बोलते हैं एक तलवार, इधर सिमोन ने कहा ये सात तलवारों की बात क्या कहते हैं। तो यहीं पर माँ मरियम को एक तलवार मिलते हैं। ये बातें जब सुनती है उसी समय पर ईश्वर का आत्मा मरियम में आकर के ईसा मसीह के विषय में उन्हें सब कुछ बताता है। इनके जीवन में होने वाले हर बात वहाँ पर प्रकट होते हैं। उनके जीवन में, मसीह के जीवन में आने वाले दुख वहाँ पर उनको दिखाई पड़ते हैं, उनके आँखों के सामने लेके आते हैं। इस प्रकार वो ईश्वरीय भक्ति में भर जाते हैं। वो उस मुक्तिदाता ईश्वर, जो संसार का मुक्ति देने वाला ईश्वर मुझमें आया ये बालक है, और उस मुक्तिदाता को क्या-क्या संकट, दुख, कष्ट झेलना पड़ा है, पड़, पड़ेगा। नबी यशायाह के द्वारा आइज़ाया चैप्टर 53 उसके अंदर सब वर्णन किया हुआ है। माँ मरिया सब जानती हैं। उसको देख करके, उसको मन में लाते ही उनके हृदय में एक ऐसा तलवार छुप जाता है, हृदय पीड़ा में आती है। लेकिन ईश्वर पर श्रद्धा का गिफ्ट, पवित्र आत्मा का वरदान, ईश्वर पर श्रद्धा रखना, फियर ऑफ लॉर्ड, इस वरदान के द्वारा मां मरियम और ईसा मसीह से जुड़ जाते हैं। वो जो दुख कष्ट बेटे को मिलने वाला है, मैं भी साथ उठाने उठाऊंगी, ये विचार में ईश्वरीय भक्ति के साथ, जैसे लूकस के सुसमाचार अध्याय एक अड़तीस में वन थर्टी एट में हम लोगों ने पढ़ा, अ, सुना है कि मां मरियम ने कहा, देख मैं प्रभु की दासी हूं, तेरा कथन मुझ में पूरा हो बोल करके स्वर्गदूत गब्रिएल के सामने अपने जीवन को पूर्ण रूप से ईश्वर के लिए समर्पित करता हुआ, वो भक्ति यहां पर पवित्र आत्मा के वरदान, गिफ्ट ऑफ, गिफ्ट ऑफ जो फियर ऑफ द लॉर्ड, वो उनमें आकर के ईश्वर पर श्रद्धा रखने की वो जो कृपा आकर के उनमें भरती है, और वो जो दुख है सहने की शक्ति इस प्रकार मरियम को मिलते हैं। इसके बाद ईसा मसीह का जन्म, और मत्ती के सुसमाचार अध्याय दो के अंदर वाक्य तेरह और चौदह को अगर हम पढ़ेंगे, वहां पर स्वर्गदूत संत योसेफ को दर्शन देकर के कहते हैं, बालक को लेकर के मिस्र देश के लिए भाग जाओ। तीन ज्ञानी लोग ईसा मसीह को दर्शन के लिए आए थे। हेरोद ने कहा था उनको मिलने पर, उनको आराधना करने के बाद मुझे भी सूचना देना ताकि मैं जाकर के उनकी आराधना करूं। हेरोद डर गया था, एक दूसरा राजा का जन्म हुआ है, इससे वो घबरा गया था और उस राजा उस पुत्र को वध करने के लिए, नष्ट करने के लिए वो षड्यंत्र रच रहा था। लेकिन स्वर्गदूतों के कारण वो तीन ज्ञानी हेरोद के पास वापस नहीं गया, वो दूसरे रास्ते से लौट गया। लौटने के बाद स्वर्गदूत जोसेफ के पास आते हैं। वाक्य तेरह और चौदह के अंदर हम लोग पढ़ते हैं, आ, यु, आ, वो, वाक्य तेरह का लास्ट, बालक और उसकी मां को लेकर मिस्र देश भाग जाइए, जब तक मैं आपसे ना कहूं वहीं रहिए, क्योंकि हेरोद बालक को मरवा डालने के लिए ढूंढने वाला है। ढूंढने के पहले ही बालक को लेकर के मरियम से एक बात कहा, ये बेटे को मारने के लिए हेरोद ढूंढ रहे हैं। यह सुनकर के मां के हृदय में एक तलवार आर पार होते हैं और वहां से उस रात्रि में उन लोग रवाना होते हैं मिस्र देश की ओर। और वाक्य सोलह से अगर हम लोग पढ़ेंगे, अठारह, सोलह, सत्रह, अठारह, वहां पर हेरोद दो साल के नीचे वाले उम्र के सब बच्चों को मरवा डालता हुआ, ये खबर भी मां मरियम और योसेफ को मिलते हैं, ऐसा ऐसा हुआ है। और दो साल के नीचे सब बच्चों को मारना, वो भी मां मरियम के लिए एक दुखदाई बात था।
यहां पर हम लोग देखते हैं मां मरियम चुपचाप संत योसेफ के साथ बालक को अपने सीने में लगा करके भागना, ये पवित्र आत्मा का द्वारा मिला हुआ दूसरा वरदान, धर्मनिष्ठा का, पायटी का, वो जो वरदान के कारण इस प्रकार किया। तीसरा, बारह साल की उम्र में ईसा मसीह मंदिर में नष्ट होते हैं। पर्व के लिए गया था, पर्व समाप्त होने पर नासरत के गांव के सब लोग इकट्ठे हो गए, रवाना होने का बताया, रात्रि में कहाँ ठहरना है ये सब पहले से निश्चित है। लेडीज ग्रुप, जेंट्स ग्रुप, बच्चे लोग सब मिल मिल कर करके उन लोग नाचते गाते स्तुति करते ऐसा आ, सफर करते हैं। एक दिन के सुबह का नाश्ता के बाद शुरू करते हैं, शाम के खाने के समय पर लोग सब इकट्ठे होते हैं। जब शाम को इस प्रकार जिस जगह पर ठहरना था उस जगह पर पहुंचा, बालक यीशु को ढूंढ रहे हैं, उन्हें नहीं मिला। बालक नष्ट हुआ सोच करके मां रोने लगे। एक तलवार उनके हृदय को चीरते हैं। हृदय पीड़ा में माता पिता वापस यरूशलेम की ओर सफर करते हैं। एक और दिन का सफर। इसके बाद तीसरे दिन जब मंदिर में देखा, वहां पर ज्ञानियों और विद्वान पंडित लोगों के साथ बातें करते, उनसे सवाल कर रहे हैं और ईसा मसीह से सवाल कर रहा है, उसका जवाब दे रहा है। वहां पर हम लोग क्या पढ़ते हैं ईसा मसीह के विषय में? लूकस के सुसमाचार अध्याय दो, लूक चैप्टर टू वर्स 47 में लिखा है, सैंतालीसवें वाक्य में लिखा है, सभी सुनने वाले उनकी बुद्धि और उनके उत्तरों से पर चकित रह जाते थे। उनके माता पिता भी ये देख करके अचंभे में पड़ गया था और प्रभु से पूछा, तुम ऐसा क्यों किया है? ईसा मसीह ने उत्तर दिया, क्या आप नहीं जानते हैं कि मैं निश्चय ही अपने पिता के घर पर हूं? सवाल किया, क्या आपको नहीं मालूम था मैं अपने पिता के घर पर ही होऊंगा? ज्ञान भरा बात करता हुआ, सवाल करता हुआ, उत्तर देता हुआ। उस समय पर मां मरियम भी गिफ्ट ऑफ नॉलेज, ज्ञान की, ज्ञान से वो भर जाती है, ज्ञान के वरदान से वो भरती है। मां मरियम को यह सब पता चलता रहता है, ये आया इस संसार में अपने पिता के कार्य को करने के लिए। अपने बेटे को लेकर के घर वापस जाते हैं, नाजरेत जाते हैं। सब कुछ अपने हृदय में इन सभी बातों को, इन ज्ञानपूर्ण बातों को अपने हृदय में वो संजोए रखते हैं।
अर्थात पवित्र आत्मा का वो तीसरा गिफ्ट, गिफ्ट ऑफ नॉलेज, ज्ञान का वरदान से भर करके उन बातों को वो अपने जीवन में अपनाते हैं। चौथा, ईसा मसीह जब क्रूस ढोते हुए जाते हैं, मां मरियम उनके साथ थी। उनका जो मिलन, बार बार गिरना और कोड़े बरसाना, कुछ लोग उनके खिलाफ बोलना, ये सब सुन करके, विशेषकर जब प्रभु ईसा मसीह वो क्रूस के साथ जब गिरते हैं, उनका हृदय इतना दुखित हो जाते हैं। लेकिन हम लोग देखते हैं मां मरियम उनके साथ साथ धैर्य के साथ चलते हैं, क्योंकि gift of fortitude, gift of fortitude, धैर्य की आत्मा उन्हें धैर्य देते हैं सह मुक्तिदायिका के रूप में उनके पीछे होने के लिए। बेटे को इशारे इशारे पर प्रार्थना के द्वारा ऐसा शक्ति देते हुए, उनके साथ देते हुए, और वो भी आगे बढ़ती है। तो बेटा क्रूस उठाना, उनके ऊपर होने वाला अत्याचार देखना किसी मां के लिए भी बहुत ही दुख की बात है। तो मां मरियम के लिए ये ही दुख एक आ, तलवार के रूप में उनके हृदय को आर पार किया, दुख पहुंचाया। चौथा, अभी पांचवा, प्रभु ईसा मसीह का क्रूस में चढ़ाना और उनका मृत्यु किसी भी मां के लिए सबसे दुखदायी बात। अपना पुत्र का मृत्यु अपनी आंखों के सामने होना। कई बार मैंने कई कहानियां सुना है, कई इंसिडेंट सुना है, माता पिता के सामने अपने पुत्रों का मृत्यु होना, एक्सीडेंट होना, देखते देखते उनके सामने गाड़ी चढ़ना, ऐसे ऐसे बातें, ओ हो हो कितना दुखदायक है। यही दुख यहां पर मां मरियम को मिल रहा है। मां मरियम और उस क्रूस पर पड़े पड़े ईसा मसीह संसार के लिए प्रार्थना कर रहे, विनती कर रहे। और क्रूस के नीचे जो मां खड़ी है और सबसे प्रिय शिष्य योहन के साथ खड़ी थी, और योहन से कहते हैं, देख ये तुम्हारी मां है। और मां से कहते हैं, मां ये तुम्हारा बेटा है। और ईसा मसीह ने ये जो कहा वो सुमति की आत्मा या परामर्श की आत्मा, गिफ्ट ऑफ काउंसिल, मां मरियम को मिलती है और उसके कारण वो सब कुछ स-, अ, समझ जाती है। मैं संसार के इस मुक्ति कार्य के लिए साथ देने वाली हूं और ईसा मसीह को इस प्रकार कष्ट पीड़ा सहकर संसार के पापों का प्रायश्चित करना है और मुझे ये सब कुछ सहन कर इस संसार के लिए मध्यस्थ बनना है। ये सब गिफ्ट ऑफ काउंसिल के द्वारा, सुमति की आत्मा या परामर्श की आत्मा के द्वारा उन्हें पता चलता है। अगला, क्रूस पर ईसा मसीह के बगल में जब भाला टोंकते हैं और वहां से उनका मृत शरीर उतार करके मां के गोदी में रखना, पियाता, आ, मूर्ति आप लोगों ने देखा होगा, मां के गोद में प्रभु ईसा मसीह का उस निर्जीव शरीर रखना, ये किसी भी मां का हृदय को भेदने वाली बात है। वहां पर भाला प्रभु ईसा मसीह के बगल में छोका, लेकिन वो दर्द मां को लग रहे थे। जब उस ईसा मसीह का बॉडी, निर्जीव शरीर उतार करके मां के गोदी में थोड़ी देर समय रखा, वो मां को कितना अधिक दुख आया उस समय पर। लेकिन वहां पर पवित्र आत्मा ने बुद्धि और विवेक की जो आत्मा है वो उन्हें सब कुछ समझाते हैं। The gift of understanding, the gift of understanding, उनको ये बुद्धि और एक ज्ञान मिल जाती है, विवेक मिल जाती है। ये अब तो निर्जीव शरीर है, लेकिन ये जीवित प्रभु है, ये जीवित ईश्वर है। ईसा मसीह ने इससे पहले जो कहा हुआ वो जो बातें तीन बार अपने मृत्यु के विषय में, पुनर्-, पुनरुत्थान के विषय में उन्होंने कहा, वो सब मां मरियम को उस समय पर पता चल जाती है, ज्ञ-, अ, बुद्धि में आ जाते हैं। तो गिफ्ट ऑफ अंडरस्टैंडिंग, बुद्धि या विवेक की आत्मा मां मरियम को उस समय पर सांत्वना देती है, ये पुत्र खत्म नहीं हुआ है, ये जीवित है, अभी ये फिर तीसरा दिन फिर जी उठ करके अभी फिर स्वर्ग जाना है, पिता के पास से आया है। अभी ये लास्ट ईसा मसीह के शरीर को जब दफन विधि के लिए जाते हैं, हम लोग बाइबल के अंदर, अ, मैंने चारों सुसमाचार में देख रहा था, जहां दफन विधि होता है वहां पर मां मरियम नहीं गई।
लेकिन जब दफन विधि के लिए जब उठा करके जाते हैं अपने घर में, अपने प्रियजन का जब मृत्यु होने के बाद घर से जब दफन विधि के लिए उठा करके जाते हैं, वहां पर उपस्थित सब लोग रो पड़ते हैं। सबसे दुखदाई एक अवसर है, उस शरीर को दफन विधि के लिए लेके जाते हैं, सब लोग रोते हैं, उनके प्रियजन, आने वाले पड़ोसी, सब लोग रोने वाला एक समय है। घर से जब वो विदा होकर के जाते हैं, मां के गोद से उठा करके जब दफनाने के लिए लेके गया, मां के हृदय में एक तलवार ऐसा घुस गया। उनको इतना दुख सहन करना पड़े। लेकिन मां मरियम को पवित्र आत्मा का जो ज्ञान, प्रज्ञा है, विजडम है, उसके कारण उनको पता चला, उनके मन में पूरा वो जो दृश्य, आने वाला दृश्य एक पिक्चर के माफिक है। विजडम वो है, ईश्वर का बहुत बड़ा एक वरदान है, वो एक पिक्चर के रूप में सब कुछ दिखाई देता है। ईश्वर का मुक्ति कार्य यह सब होना चाहिए था। जब तक कब्र में नहीं रखेगा वो कब्र से बाहर नहीं आना है, जी उठना है, इसलिए इनको कब्र में रखना जरूरी है। ये पिक्चर मां मरियम के मन में द विजडम के द्वारा, गिफ्ट ऑफ विजडम के द्वारा, प्रज्ञा की आत्मा के द्वारा उन्हें मिल जाता है, सांत्वना मिलता है। तो माता मरियम का साथ दुख है, लेकिन पवित्र आत्मा का साथ वरदान उनके साथ रह करके किस प्रकार मां को संभाला। हमारे जीवन में भी दुख विपत्ति के समय पर इस दुख सब अच्छाई के लिए है, ये कष्ट हमारी मुक्ति के लिए, हमारे जीवन में ये जरूरी है। इस प्रकार का एक विचार ला करके हम अपने जीवन में भी मां मरियम के समान जीवन में आने वाले दुख कष्ट को प्रभु ईसा मसीह के साथ जीने के लिए जो तकलीफें उठाना है, ईश वचन के अनुसार जीने के लिए हमारे जीवन में जो कष्ट उठाना है, सत्य का जीवन, ईमानदारी का जीवन, पवित्रता का जीवन, प्रार्थना भक्ति का जीवन जीने के लिए हमें कष्ट उठाना पड़ता है। तो इन कष्टों के समान, मां मरियम के साथ दुखों के समान हमारे जीवन में भी चाहे कितना भी कष्ट आ जाए, लेकिन पवित्र आत्मा के वरदान हमें भी शक्ति प्रदान करे उन कष्टों को सहन करते हुए ईमानदार रहने का, सत्य का जीवन जीने का, पवित्रता का जीवन जीने का, भक्ति का जीवन जीने का, प्रार्थना का जीवन जीने का शक्ति पवित्र आत्मा के एक साथ वरदान हमें भी प्रदान करे। आइए हम अपनी आंखों को बंद करें, प्रार्थना करें, प्रभु को धन्यवाद दें। मां मरियम के इन सात दुखों को मनन चिंतन करते हुए पवित्र आत्मा के उन सात वरदान के द्वारा मां मरियम को जो ज्ञान, प्रज्ञा, सुमति का वरदान, ये सब जो मिला है, इसके द्वारा उन्होंने उसको कैसा हैंडल किया, उसी प्रकार हमें भी अपने जीवन में आने वाले दुख कष्ट को धैर्यपूर्वक खुशी के साथ स्वीकार करते हुए प्रभु ईसा मसीह से जुड़ करके एक अच्छा जीवन जीने की कृपा मिले। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु।